जय हिंद दोस्तों, कैसे हैं आप लोग सभी। मैं doctor Durgesh Malvi New Atulya Academy के ऑफिशियल ऐप पर आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं। दोस्तों आज हम जो चर्चा करने वाले हैं वो चर्चा रहेगी हमारी भक्ति काल से संबंधित। चूंकि रामचंद्र शुक्ल जी ने हिंदी साहित्य का जो इतिहास लिखा उन्नीस सौ उनतीस में, मध्यकाल को उन्होंने दो भागों में वर्गीकृत कर दिया। एक पूर्व मध्यकाल जिसको हम भक्तिकाल कहते हैं, जिसका समय संवत तेरह सौ पचहत्तर से लेकर सत्रह सौ विक्रम संवत, और उत्तर मध्यकाल जिसको हम रीतिकाल कहते हैं, सत्रह सौ विक्रम संवत से उन्नीस। तो दोस्तों आज हम जिसकी चर्चा करने वाले हैं वो चर्चा हमारी जो होगी वो कबीर से संबंधित होगी, सूरदास जी से संबंधित होगी, मलिक मोहम्मद जायसी से संबंधित होगी और तुलसी से संबंधित होगी। यानी कि उनसे संबंधित जो प्रश्न हैं और उस समय पे जो लेखन हुआ उसकी चर्चा हम भक्ति काल में करेंगे। तो सबका आपका स्वागत है दोस्तों। चलिए शुरुआत करते हैं। पहला प्रश्न आप स्लाइड पर देख रहे हैं, अवधु गगन मंडल घर कीजिए, यह पंक्ति किस कवि की? विकल्प ए कबीरदास, विकल्प बी गुरु नानक, विकल्प सी रैदास और विकल्प डी मलूकदास। तो अवधु गगन मंडल घर कीजिए प्रस्तुत जो पंक्ति है वो आपकी कबीरदास जी की। कबीरदास जी जो है ये आपके तेरह सौ अंठानवे ईस्वी में इनका जन्म हुआ। तेरहवीं शताब्दी का उत्तरार्ध हम कहें या चौदहवीं सदी के आसपास हम कह सकते हैं, तेरह सौ अंठानवे ईस्वी। तो कबीरदास जी का जन्म तेरह सौ अंठानवे ईस्वी में हुआ और पंद्रह सौ अट्ठारह ईस्वी में इन्होंने अपने शरीर को त्याग दिया। यानी कि लगभग ये एक सौ बीस वर्ष जीवन काल रहा है इनका। ऐसा कहा जाता है कि कबीर पढ़े लिखे नहीं थे। <clears throat> कबीरदास जी ने खुद भी मोसो कलम छुई नहीं जात, कभी उन्होंने कलम और कागज को हाथ नहीं लगाया। तो ये ज्ञान, इतना अपार ज्ञान और इतना क्रांतिकारी चेतना कहां से आई? तो चूंकि उस समय की जो परिस्थितियां रही, चौदहवीं शताब्दी के समय की जो परिस्थितियां समाज में रही वो किस प्रकार की रही होगी, तो ये तय हो जाता है कि उस समय भी परिस्थितियां बहुत अच्छी नहीं थी, बेहतर नहीं थी, या फिर मैं कहूं कि समाज में बड़ा द्वंद्व था। जाति व्यवस्था के लिए काफी प्रतिबंध थे, जाति व्यवस्था जो कर, काफी कठोर थी, हम ये कह सकते हैं। तो वर्ण व्यवस्था के माध्यम से एक वर्ग को जन्मजात नीचा बता दिया गया और एक वर्ग जन्म, एक जन्म लेकर उच्च बन गया। तो कबीर ने चूंकि हिंदू मुस्लिमों को आड़े हाथों लिया और उन्होंने कहा, कबीर के जो शिष्य हुए हैं वो धर्मदास हुए हैं, जिन्हें हम धर्मदास भी कह सकते हैं। ये उमरिया के रहने वाले थे, उमरिया मध्य प्रदेश, और इन्होंने ही कबीर की वाणी को, कबीर के वचनों को संकलित किया और संकलित कर बीजक रचना लिखी। तो कबीरदास जी की जो रचना है वो बीजक है और इसके तीन भाग हैं, साखी, शब्द, रमैनी। तो कबीरदास जी के जो वचन है, कबीरदास जी की जो क्रांतिकारी चेतना है, उसे आप बीजक के माध्यम से देख सकते हैं, समझ सकते हैं। यानी कि कबीरदास जी उस समय के क्रांतिकारी चेतना के वाहक थे। तो इस प्रकार से दोस्तों अवधु गगन मंडल घर कीजिए पंक्ति जो है कबीरदास जी की है। अगली पंक्ति आप देख रहे हैं, प्रभु जी तुम चंदन हम पानी। काफी सरल पंक्ति है जो आपको याद भी होगी। प्रभु जी तुम चंदन हम पानी, जाकी अंग अंग वास समानी। ए विकल्प कबीरदास, बी रैदास, सी गुरु नानक साहब, डी मलूकदास, रैदास जी, जिनको हम रविदास भी कह सकते हैं। रैदास जी जो है मीराबाई के गुरु। इनके जो पद है रैदास की वाणी में संकलित है। यानी कि रैदास जी जो हुए ये भी उस समय पर क्रांतिकारी समाज के प्रेरक के रूप में जाने जाते।
रैदास जी ने भी समाज में वर्ण व्यवस्था जो समाज में पहले व्याप्त थी, आज भी व्याप्त है, बस रूप में बदलाव हुआ है, आप ये कह सकते। तो रैदास जी ने तो ये तक बोल दिया कि मन चंगा तो कटौती में गंगा, यानी कि आपको गंगा में स्नान करने की जरूरत नहीं है। वो जो पानी भरा हुआ जिसको कटौती हम कह रहे हैं, मन चंगा तो कटौती में गंगा, कटौती का मतलब वो जो चमड़े का पानी भरा हुआ जो साधन है जिसमें पानी भरकर वो अपना कार्य करते थे, उसमें ही गंगा है। यानी कि आपका मन विशुद्ध होना चाहिए, दूसरों के प्रति ईर्ष्या द्वेष नहीं। तो इस प्रकार से प्रभु जी तुम चंदन हम पानी प्रस्तुत पंक्ति के जो लेखक रहे वो रविदास जी रहे। प्रेमाश्री शाखा से जुड़े कवि हैं, ध्यान देना, कबीरदास, तुलसीदास, जायसी, सूरदास। तो यदि हम यहां पर चर्चा करें प्रेमाश्री शाखा, वास्तविकता में क्या हुआ दोस्तों, ये जो आपका भक्ति काल था, इस भक्ति काल को हम दो भागों में वर्गीकृत करते हैं। एक निर्गुण, निर्गुण भक्ति जिसमें ईश्वर के निराकार रूप की आराधना की जाती है, और दूसरा सगुण भक्ति जिसमें ईश्वर को एक आकार के रूप में पूजा जाता है। और निर्गुण भक्ति को भी आगे जाके हम दो पार्ट में वर्गीकृत करते हैं, एक संत काव्यधारा ज्ञान मार्गी, एक सूफी काव्यधारा प्रेम मार्गी। तो प्रेमाश्री शाखा भी हम इसे कह सकते हैं। तो प्रेमाश्री शाखा के जो सबसे बड़े कवि थे वो थे मलिक मोहम्मद जायसी। तो संत काव्य ज्ञान मार्गी के सबसे बड़े कबीर, तो सूफी या प्रेम मार्गी के जायसी।
फिर सगुण भक्ति के भी दो भाग होते हैं, रामाश्री शाखा या राम शाखा, या कृष्णाश्री शाखा या कृष्ण शाखा, यानी कि राम भक्ति शाखा और कृष्ण भक्ति शाखा। राम भक्ति की सबसे बड़े तुलसीदास जी हुए और कृष्ण के सबसे बड़े सूरदास। अब चूंकि ये सामान्य जो जानकारी है हिंदी साहित्य के सभी विद्यार्थियों को पहले से पता है, तो प्रेमाश्री शाखा से जुड़े कवि मलिक मोहम्मद जायसी। पूर्व मध्यकाल को एक अन्य नाम से भी जाना जाता है, तो पूर्व मध्यकाल को ही हम क्या कहते हैं? भक्ति काल कहते हैं। विकल्प ए भारतेंदु युग नहीं कहते, रीतिकाल बी भी नहीं, आदिकाल भी नहीं, डी। तो पूर्व मध्यकाल या कहें कि भक्ति काल। ये पूर्व मध्यकाल जो है यही भक्ति काल आपका कहलाता है, जिसका समय संवत 1375 विक्रम संवत से संवत 1375 विक्रम ईस्वी से 1700 विक्रम तक का। उत्तर मध्यकाल का एक अन्य नाम विकल्प है रीति काल। विकल्प यही आपका उत्तर है, रीतिकाल। अब रीतिकाल को हमने उत्तर मध्यकाल कहा, समय वही 1700 विक्रम संवत से 1900 विक्रम, और आगे जाके भी हम रीतिकाल को तीन भागों में वर्गीकृत करते हैं, रीति मुक्त, रीतिबद्ध और रीति सिद्ध। श्री संप्रदाय की स्थापना किसने की? श्री संप्रदाय A Nimbarkacharya, B Madhvacharya, C Vishnu Swami, D Ramanujacharya. Shri संप्रदाय की स्थापना किसने की? तो श्री संप्रदाय की स्थापना की रामानुजाचार्य जी। किसने की? रामानुजाचार्य जी ने इसकी स्थापना। रामानुजाचार्य जी की यदि हम शिष्य परंपरा की चर्चा करें तो रामानुजाचार्य के राघवाचार्य और राघवाचार्य के शिष्य रामानंद हुए, और रामानंद के भी बारह शिष्य हुए। उन बारह शिष्यों में कबीरदास हुए और नरहरियानंद हुए। और नरहरियानंद के शिष्य ही तुलसीदास हुए, जिन्होंने लगभग लगभग बारह प्रमुख प्रमुख ग्रंथ लिखे। तो इस प्रकार से रामानुजाचार्य के राघवाचार्य, राघवाचार्य के रामानंद, रामानंद के बारह शिष्य, बारह शिष्यों में कबीर सबसे बड़ा नाम, ठीक है, ये निर्गुण के उपासक। तो इनके शिष्य हुए नरहरियानंद, जिनको नरहरि भी कह सकते हैं हम, और नरहरि या नरहरियानंद के शिष्य हुए तुलसीदास। तो इस प्रकार से श्री संप्रदाय की स्थापना किसने की? तो रामानुजाचार्य जी। रघुनाथ चरित पुस्तक के रचयिता कौन है? A Jaydev, B Murari, C Vaman Bhattan और डी राजशेखर। ठीक है दोस्तों, <clears throat> तो प्रश्न देख रहे हैं आप, प्रश्न क्रमांक सातवां, रघुनाथ चरित पुस्तक के रचयिता जयदेव, जयदेव नहीं क्योंकि जयदेव ने गीत गोविंद लिखी, मुरारी, वामन भट्ट, इसके लेखक हैं वामन भट्ट। रघुनाथ चरित के संपादक या कहूं रचयिता कौन है? वामन भट्ट। राम रक्षा स्रोत की स्थापना किसने की? राम रक्षा स्रोत की स्थापना किसने की? राम। विकल्प ए केशवदास, विकल्प बी कबीरदास, विकल्प सी तुलसीदास, विकल्प डी रामानंद। तो राम रक्षा स्रोत की स्थापना रामानंद जी ने की। और मैंने आपको कहा कि रामानंद जी के बारह शिष्य थे, चाहे उसमें कबीरदास हो, अनंतदास हो, सुरसुरी हो, सुरसुरानंद हो, भावानंद हो, नर हरियानंद हो, सुरसुरी हो, पद्मावती हो, ये प्रसिद्ध प्रसिद्ध इनके शिष्य रहे। रमेनी किसकी रचना है? साखी शब्द रमेनी, कबीर। बारह बजे टिफिन लेना। चलिए आगे बढ़े। तो रमेनी किसकी रचना है?
कबीरदास जी की, क्योंकि हमने देखा कि बीजक के तीन पार्ट थे, साकी शब्द रमेणी। कबीर ग्रंथावली पुस्तक की रचना किसने की? ए आचार्य रामचंद्र शुक्ल, बी हजारी प्रसाद द्विवेदी जी, सी बाबू श्याम सुंदर दास और डी महावीर प्रसाद द्विवेदी जी। कबीर ग्रंथावली बाबू श्याम सुंदर दास। दोस्तों, चूंकि आपको ध्यान रखना होगा कि बाबू श्याम सुंदर दास ही एक प्रसिद्ध नाम है हिंदी साहित्य में, जिन्हें नागरी, जिन्होंने नागरी प्रचारणी सभा की स्थापना, यानी कि ये संस्थापक सदस्य रहे हैं इसके। नागरी प्रचारणी सभा की स्थापना अठारह सौ तिरानवे में काशी में की बाबू श्याम सुंदर दास। तो कबीर ग्रंथावली पुस्तक के रचनाकार है बाबू श्याम सुंदर दास। दोहा कोश के रचयिता कौन है? A Kanapa, B Gorakhnath, C Luipa, D Sarapa. Sarapa Sarapa की दोहा कोश। अष्टछाप की स्थापना, अष्टछाप की रचना, अष्टछाप की रचना इनमें से किसने की? अष्टछाप किसकी रचना है? A Vitthal Das, B Nanddas, C Nabhadas, D Vallabhacharya. Ashtachhap पुस्तक किसकी? अष्टछाप की रचना किसने की? अब ध्यान देना दोस्तों, एक अष्टछाप यदि मैं बात करूं तो अष्टछाप की स्थापना, अब चूंकि अष्टछाप एक सभा रही तो इसकी विट्ठलदास जी ने की, लेकिन ये अष्टछाप की रचना पूछ रहा, ध्यान देना, ये आठ कवियों का समूह था और अष्टछाप की स्थापना पंद्रह सौ पैंसठ में विट्ठलदास ने की। लेकिन प्रश्न है कि अष्टछाप की रचना इनमें से किसने की? A Vithaldas, B Nanddas, C Nabhadas, D Vallabhacharya. तो अष्टछाप जो पुस्तक है वो है नाभादास की। दोस्तों अष्टछाप पुस्तक भी इनकी काफी प्रसिद्ध है, साथ ही नाभादास की भक्तमाल, पुस्तक भी काफी प्रसिद्ध है, जो कि पंद्रह सौ पिचासी ईस्वी में इसका लेखन। तो अष्टछाप भी पुस्तक नाभादास की है और भक्तमाल भी नाभादास की, जो कि उन्होंने पंद्रह सौ पिचासी में लिखी। अष्टछाप की स्थापना किसने की? तो अभी मैंने बता दिया आपको, अष्टछाप की स्थापना विट्ठलदास जी ने की। अष्टछाप की स्थापना किस वर्ष हुई? ए पंद्रह सौ पचास ईस्वी में, पंद्रह सौ चालीस ईस्वी में, पंद्रह सौ पचहत्तर ईस्वी में, पंद्रह सौ पैंसठ ईस्वी में, जिसकी चर्चा अभी हमने की। पंद्रह सौ पैंसठ ईस्वी में इसकी स्थापना। अष्टछाप में आठ कवि होते हैं, जिसमें वल्लभाचार्य जी, वल्लभाचार्य जी के चार शिष्य कुंभनदास, सूरदास, कृष्णदास। तो कुंभनदास हो गए, सूरदास हो गए, कृष्णदास हो गए और नंददास। इनके पुत्र विट्ठलदास हुए, जिनके भी चार शिष्य रहे, छीत स्वामी, गोविंद स्वामी, चतुर्भुजदास, तो कुंभनदास, सूरदास, अच्छा नंददास, नंददास, परमानंद दास। तो इस प्रकार से दोस्तों वल्लभाचार्य जी के भी चार शिष्य थे, कुंभनदास, सूरदास, परमानंद दास और कृष्णदास। और विट्ठलदास जी के भी चार शिष्य थे, छीत स्वामी, गोविंद स्वामी, चतुर्भुजदास और नंददास। ठीक है, नाम आगे पीछे हो रहा है, लेकिन ये आठ अष्टछाप के प्रसिद्ध प्रसिद्ध कवि हमारे रहे।
तुलसीदास जी का जन्म आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने कब माना है? ए विकल्प पंद्रह सौ चौवन ईस्वी, बी पंद्रह सौ बत्तीस ईस्वी, सी पंद्रह सौ निवासी ईस्वी, डी सोलह सौ तेईस ईस्वी। तो दोस्तों रामचंद्र शुक्ल जी ने तुलसी का जन्म पंद्रह सौ बत्तीस ईस्वी में, पंद्रह सौ बत्तीस ईस्वी, राजापुर गांव, जिला बांदा, उत्तर प्रदेश। चूंकि भगवान भक्त तुलसी का बचपन का नाम राम बोला था और इन्होंने प्रसिद्ध प्रसिद्ध बारह ग्रंथ लिखे, चाहे वो आपकी रामचरितमानस हो, विनय पत्रिका हो, रामलला नहचू हो, पार्वती मंगल हो, जानकी मंगल हो, बरवे रामायण हो, गीतावली, कृष्ण गीतावली, दोहावली, विनय पत्रिका, हनुमान बाहुक, इस प्रकार से इनकी प्रसिद्ध प्रसिद्ध रचनाएं रही। लेकिन रामचरितमानस से ये अमर हो गए। इनकी जो कालजयी रचना है वो रामचरितमानस है, जो कि दोहा और चौपाइयों का अद्भुत समन्वय उसमें देखने को मिलता है। द्वैताद्वैतवाद के प्रवर्तक आचार्य कौन है? द्वैता द्वैतवाद के आचार्य प्रवर्तक कौन है? विकल्प ए मध्वाचार्य, विकल्प बी चैतन्य महाप्रभु, विकल्प सी वल्लभाचार्य और विकल्प डी निम्बार्काचार्य। तो इस प्रकार से दोस्तों द्वैताद्वैतवाद के प्रवर्तक कौन? द्वैताद्वैतवाद के प्रवर्तक है आपके निम्बार्काचार्य। निम्बार्क कौन है? निम्बार्काचार्य। क्या हुआ, शंकराचार्य जी जो है वो भगवान शंकर के उपासक थे। शंकराचार्य जी ने अद्वैतवाद सिद्धांत दिया, मध्वाचार्य जी हुए अ हटा दिया, द्वैतवाद सिद्धांत दिया।
ठीक है, तो शंकराचार्य जी ने अद्वैतवाद दिया, मध्वाचार्य जी ने द्वैतवाद दिया। रामानुजाचार्य जी ने भगवान राम को विशिष्ट माना, विशिष्टा द्वैतवाद दिया, यानी कि द्वैतवाद में विशिष्ट जोड़ दिया उन्होंने। ठीक है, और निम्बार्काचार्य जी ने द्वैताद्वैतवाद। तो इस प्रकार से चार के चार ही जो संप्रदाय ये पूछ लिए गए। शंकराचार्य जी का अद्वैतवाद, मध्वाचार्य का द्वैतवाद, रामानुजाचार्य का विशिष्टाद्वैतवाद, श्री संप्रदाय भी रामानुजाचार्य का है। ठीक है, चलिए आगे बढ़े। कौन सी रचना नंददास की नहीं है? ए अष्टाध्यायी, बी राजपंचाध्यायी, सी अनेकार्थ मंजरी, डी राम मंजरी। नंददास की रचना कौन सी नहीं? तो ध्यान दीजिए, नंददास की अष्टाध्यायी नहीं, राजपंचाध्यायी है, अनेकार्थ मंजरी है, राम मंजरी भी इन्हीं की रचना है, लेकिन अष्टाध्यायी नहीं। तो इस प्रकार से नंददास जो थे हमारे, इनकी प्रसिद्ध रचनाएं रही राजपंचाध्यायी, अनेकार्थ मंजरी और राम मंजरी। आलवार भक्तों का मूल स्थान कहाँ था? पूर्वोत्तर भारत, बी उत्तर भारत, सी महाराष्ट्र, डी दक्षिण दक्षिण भारत। आलवार और नयनार ये दक्षिण भारत के संत रहे हैं। ठीक है, आलवार भक्तों का मूल स्थान है दक्षिण भारत। आलवार भक्तों की संख्या कितनी है? ए दस, बी आठ, सी बारह, डी बीस। आलवार भक्त आपके हैं बारह। कितने हैं? बारह। आलवार भक्तों के पद किस भाग में है? तमिल में, तेलुगु में, कन्नड़ में और हिंदी में। ये भाषा है।
आलवार भक्तों के पद किस भाषा में है? तमिल भाषा। किस भाषा में है? तमिल। यानी कि इन्होंने जो अपने पदों को संकलित किया उसकी जो भाषा है वो आपकी तमिल। इनमें से कौन संत कवि नहीं? संत कवि नहीं, ध्यान देना। एक कबीरदास, बी गुरु नानक साहब, सी ईश्वरदास, डी सुंदरदास। कौन भक्त कवि नहीं? तो संत कवियों में कबीरदास जी है, ईश्वरदास जी है, सूरदास जी है, गुरु नानक साहब नहीं। गुरु नानक साहब, गुरु नानक साहब की यदि हम चर्चा करें तो गुरु नानक साहब का जन्म चौदह सौ उनसत्तर ईस्वी तलवंडी पाकिस्तान में, जो कि अभी वर्तमान में इसे ननकाना साहिब कहा जाता है, ननकाना साहिब। तो चौदह सौ उनसत्तर तलवंडी पाकिस्तान में जन्म हुआ। यदि इनकी हम प्रसिद्ध रचनाओं की बात भी करें तो रहीरास प्रसिद्ध रचना है इनकी, सोहिला प्रसिद्ध रचना है, आसा दीवार प्रसिद्ध रचना है। तो रहीरास, सोहिला, आसा दीवार ये प्रसिद्ध प्रसिद्ध गुरु नानक साहब की रचना रही। तो कबीरदास, ईश्वरदास, सुंदरदास ये संत कवि हुए, गुरु नानक साहब नहीं। कबीर के गुरु का नाम क्या था? रामानंद जी, डी उत्तर सही है। कबीर का जन्म कब माना जाता है? अभी हम पढ़ चुके हैं, तेरह सौ अंठानवे ईस्वी। पुष्टि मार्ग का प्रवर्तक आचार्य कौन? पुष्टि मार्ग के प्रवर्तक आचार्य कौन है? तो पुष्टि मार्ग के प्रवर्तक आचार्य जो है वो है आपके वल्लभाचार्य प्रवर्तक। वास्तविकता में देखा जाए तो पंद्रह सौ पैंसठ ईस्वी में अष्टछाप की स्थापना विट्ठलदास जी ने की। तो पुष्टि मार्ग के प्रवर्तक वल्लभाचार्य जी हैं। पुष्टि मार्ग का जहाज सूरदास जी। कौन है? सूरदास जी। सखी संप्रदाय के प्रवर्तक कौन है? A Swami Haridas, B Madhvacharya, C Nimbarkacharya, D Vishnu Swami. तो सखी संप्रदाय के प्रवर्तक है दोस्तों स्वामी हरिदास। तो सखी संप्रदाय को स्वामी हरिदास प्रवर्तक, हरिदासी संप्रदाय भी इसे हम कह सकते हैं। द्वैतवाद के प्रवर्तक आचार्य कौन है? द्वैतवाद के प्रवर्तक आचार्य कौन है? A Ramanand ji, B Vishnu Swami ji, C Madhvacharya ji और डी रामानुजाचार्य। अभी चूंकि मैं आपको चार के चार ही संप्रदायों के प्रवर्तकों के बारे में बता चुका हूं। अद्वैतवाद के जो है वो शंकराचार्य जी है, तो अद्वैतवाद में से आ हटा दीजिए तो बचा क्या? द्वैतवाद। द्वैतवाद के हैं मध्वाचार्य जी। नृसिंह को ईश्वर का प्रमुख अवतार मानने वाले आचार्य कौन थे? नृसिंह को मानने वाले आचार्य कौन थे? A Nimbarkacharya, B Ramanujacharya, C Namdev और डी विष्णु। ध्यान दें, नृसिंह को ईश्वर का प्रमुख अवतार मानने वाले आचार्य विष्णु स्वामी, यानी कि इसकी भी एक बड़ी संत परंपरा रही है। विष्णु स्वामी जी और विष्णु स्वामी जी के शिष्य हुए वल्लभाचार्य। वल्लभाचार्य के पुत्र कहूं, शिष्य कहूं, विट्ठलदास। विट्ठलदास जी के पुत्र कहूं, शिष्य कहूं, गोकुलदास। वल्लभाचार्य के प्रमुख चार शिष्य, विट्ठलदास के प्रमुख चार शिष्य, चार और चार आठ, अष्टछाप यहीं से निकल कर आया। और अष्टछाप की स्थापना विट्ठलदास जी ने पंद्रह सौ पैंसठ में की।
तो इस प्रकार से नृसिंह को ईश्वर का प्रमुख अवतार मानने वाले जो हैं वो है आपके विष्णु स्वामी। द्वैताद्वैतवाद के प्रवर्तक, द्वैताद्वैतवाद के प्रवर्तक आचार्य का क्या नाम है? माधवाचार्य, विष्णु स्वामी, निम्बार्काचार्य, वल्लभाचार्य। अभी हम पढ़ चुके हैं द्वैता द्वैतवाद। संधि विच्छेद कर लीजिए, द्वैत प्लस अद्वैत। तो अद्वैतवाद किसने दिया था भाई साहब? तो अभी हम पढ़ चुके हैं मध्वाचार्य। द्वैतवाद किसने दिया था? पढ़ चुके हम शंकराचार्य। दोनों को एक कर दिया, द्वैता द्वैतवाद, निम्बार्काचार्य। तो द्वैताद्वैतवाद के प्रवर्तक हैं निम्बार्काचार्य। ठीक है, चलिए बात आगे करते हैं हम। संत कवियों के दार्शनिक सिद्धांतों का मूल आधार क्या है? ए अद्वैत वेदांत, बी शुद्धाद्वैत, सी बौद्ध संप्रदाय, डी नाथपंथ। संत कवियों के दार्शनिक सिद्धांतों का मूल आधार अद्वैत वेदांत। क्या है? अद्वैत वेदांत। यानी कि शंकराचार्य जी से ही हम दक्षिण भारत में केरल के कलापी में शंकराचार्य जी का जन्म हुआ और शंकराचार्य जी ही पहले ऐसे व्यक्ति थे जिन्हें जिन्होंने बुद्ध के उपदेशों का कहूं या बौद्धों का कहूं विरोध किया, लेकिन उनके पद चिन्हों पर चलने के कारण शंकराचार्य जी को प्रच्छन्न बुद्ध के नाम से भी जाना जाता। तो केरल के कलापी गांव में शंकराचार्य जी का जन्म हुआ और ये प्रच्छन्न बुद्ध के उपनाम से प्रसिद्ध हुए। इन्होंने ही आगे जाके संपूर्ण भारत का भ्रमण किया और अलग-अलग स्थानों पर चार मठों का निर्माण किया। अगला प्रश्न है दोस्तों, इनमें से कौन सा शब्द संत काव्य से संबंधित नहीं? सहज समाधि ए, बी कुंडलिनी योग, सी मारिफत, डी नाथ बिंदु। तो सहज समाधि संबंधित है, कुंडलिनी योग संबंधित है, नाद बिंदु है, मारिफत नहीं। ये मारिफत सूफी काव्य से किससे संबंधित है? सूफी काव्य से।
वल्लभाचार्य के पुत्र का क्या नाम था? पढ़ ही चुके हम, दो तीन बार रिपीट कर दिया। गोस्वामी विट्ठल दास। बंगला भाषा में रचित राम कथा का क्या नाम है? कृतिवास रामायण, ये विकल्प सही। रंगपुर रामायण, रंग रामायण, अध्यात्म रामायण, भास्कर रामायण। तो संपूर्ण भारत में राम के चरित्र को लेकर अलग-अलग भाषाओं में रामचरित लिखाया गया। तो बांग्ला भाषा में आचार्य कीर्तिदास ने कृतिवास रामायण लिखा। इनका नाम ही कृतिवास था, तो कृतिवास रामायण बांग्ला भाषा में थी ये, ये विकल्प इसका सही। कबीर की पत्नी का नाम कमाली, लोई, पाई, रेवली। लोई। कमाल का पुत्र जो था, पुत्री कमाली थी, पुत्र कमाल था। पत्नी लोई थी, मां और पिता, माता नीरू, पिता नीमा, नीरू और नीमा। तो कबीर की पत्नी का नाम लोई। सोहिला किस कवि की रचना है? दोस्तों मैं अभी बता चुका था, गुरु नानक देव। रहीरास, सोहिला, आसा दीवार, ये प्रसिद्ध प्रसिद्ध गुरु नानक साहब की रचनाएं रही। सिख गुरुओं में सबसे अच्छे कवि कौन थे? ए गुरु अर्जुन देव, गुरु नानक देव, गुरु रामदास, डी गुरु अंगद। सबसे अच्छे लेखक जो लेखन अच्छा करते थे, ठीक है, गुरु अर्जुन देव। कौन थे? गुरु अर्जुन देव। सिख गुरुओं में सबसे अच्छे कवि गुरु अर्जुन देव। काहेरी नलिनी तू कुमिलानी, काहेरी नलिनी तू कुमिलानी, तेरे ही नाल सरोवर पानी। कबीर की ये पंक्ति। काहेरी नलिनी तू कुमिलानी, तेरे नाल है ही सरोवर पानी। कबीरदास जी की प्रसिद्ध पंक्ति। साकी शब्द रमेणी किसकी रचनाएं हैं? बहुत सरल प्रश्न, कबीर की है।
साखी का मूल तत्सम शब्द क्या है? साखी, साक्षी, साक्षी तत्सम शब्द है, साखी तद्भव शब्द है। कबीर की उलटबासियों में कौन सा रस प्रमुख है? ए अद्भुत रस, बी वियोग श्रृंगार, सी करुण रस, डी शांत रस। अद्भुत। कबीर की उलटबासियों में प्रमुख जो रस है वो अद्भुत रस। कौन सा रस है? अद्भुत रस। पानी ही ते हिम भया हिम हयो गयो बिलाए। पानी ही ते हिम भया हिम हवे गयो बिलाए। यह पंक्ति किस कवि की है? A Malukdas, B Raidas, C Kabirdas, D Guru Nanak Sahib. Kabirdas किसकी पंक्ति है? कबीरदास जी की पंक्ति। गुरु नानक साहब का जन्म कहाँ हुआ? पहले ही बता चुका हूं, चौदह सौ उनसत्तर, तलवंडी पाकिस्तान, जिसका वर्तमान में नाम ननकाना साहेब है। श्रृंगार रस के घोर विरोधी कवि कौन है? कबीरदास जी ए, मलुकदास दो, रैदास तीन, सुंदरदास डी चार। कौन है श्रृंगार रस के घोर विरोधी कवि? नाम सुंदर है, सुंदरदास। श्रृंगार रस के घोर विरोधी कवि हैं सुंदरदास। ठीक है। इन संत कवियों में सर्वाधिक पढ़े लिखे, सर्वाधिक शिक्षित कवि कौन थे? वो भी आपके सुंदरदास ही थे। नामदेव का संबंध किस प्रवृत्ति से है? संत नामदेव निर्गुणोपासना, सगुणोपासना, नाथपंथ, सगुणोपासना एवं निर्गुणोपासना। बोलिए। संत नामदेव निर्गुणोपासना, निर्गुण के ये उपासक थे, निराकार ईश्वर के उपासक थे। विठोबा का भक्त किसे माना जाता है? विठोबा का भक्त किसे माना जाता है? विवेकानंद जी, ज्ञानदेव जी, नामदेव जी, चैतन्य महाप्रभु जी। नामदेव जी।
कबीर पंथ का निर्माण इनमें से किस सिद्धांत से हुआ है? सूफियों का भावात्मक रहस्यवाद सही है, भारतीय ब्रह्मवाद, वैष्णवों का अहिंसावाद, उपरोक्त सब। कबीरदास जी का जो पंथ है ना, निर्गुण पंथ, ये निराकार तो है और गुरु का जो पद है ये ईश्वर से भी ऊंचा मानता है। और इसीलिए कबीर ने बोल दिया कि गुरु गोविंद दोहू खड़े काके लागू पांव, और बलिहारी गुरु आपनो तो गोविंदियो बचाए। गुरु नहीं होता तो गोविंद नहीं मिलता, इसलिए निर्गुण उपासना में गुरु का पद ईश्वर से भी बड़ा होता। बेमेल को छांटिए। हंसावली, मधुमालती, रूप मंजरी और छिताई वार्ता। ठीक है दोस्तों, तो ध्यान देना, हंसावली असाइत की है, मधुमालती मंजन की है, छिताई वार्ता नारायण दास की है, रूप मंजरी आलम की नहीं, रूप मंजरी नंददास की, जबकि आलम की आलम केलीवल्ली है। आलम की रचना क्या है? आलम केलीवल्ली। तो हंसा हंसावली असाइत की रचना है, मंजन की मधुमालती है, नारायण दास की छिताई वार्ता। रूप मंजरी नंद की है, जबकि आलम ने पुस्तक लिखी आलम केलीवल्ली। कथा रूप मंजरी के लेखक कौन है? कथा रूप मंजरी के लेखक कौन है? A Jan Kavi, B Noor Mohammad, C Sheikh Nabi, D Alam. Jan Kavi कौन है दोस्तों? जान कवि। सोहरावर्दी संप्रदाय का भारत में प्रचार प्रसार किसने किया? सोहरावर्दी संप्रदाय का भारत में प्रचार प्रसार किसने किया? A Bahauddin Zakariya, B Abdul Qadir, C Ahmad Farooqi, D Moinuddin Chishti. तो सोहरावर्दी संप्रदाय का भारत में प्रचार प्रसार किया मोइनुद्दीन चिश्ती साहब ने। मोइनुद्दीन चिश्ती। 48 का उत्तर है डी। आईने अकबरी में सूफियों के कितने संप्रदायों का उल्लेख किया गया? आईने अकबरी किसकी रचना है ये? अबुल फजल। आईने अकबरी में सूफियों के कितने संप्रदायों का उल्लेख है? विकल्प सी आपका सही है, चौदह। आईने अकबरी। राधा वल्लभी संप्रदाय के आचार्य का नाम बताइए।
A Swami Hit Harivansh Das, B Shankaracharya, C Vishnu Swami, D Ramanujacharya. तो राधा वल्लभी संप्रदाय के प्रवर्तक है दोस्तों स्वामी हित हरिवंश। तो इस प्रकार से दोस्तों ये भक्ति काल के हमने सरल सरल प्रश्नों की चर्चा की, जिससे कि एक बार आपकी रिदम बन जाए। कल हम जिस भक्ति काल में प्रश्नों की चर्चा करेंगे वो प्रश्न कठिन होंगे और यूजीसी नेट में जो पूछे गए हैं वो प्रश्न हम लेंगे। पर चूंकि वर्ग एक की कहूं जो कि जिसकी दो अगस्त को एग्जाम होने वाली है, या वर्ग दो की बात करूं, इनमें इतने कठिन प्रश्न नहीं आते जितने यूजीसी नेट में आते, इसलिए हमने प्रश्नों की जो प्रकृति उनको सरल ही लिया है। लेकिन कल के जो वीडियो में हम थोड़े से क्लिष्ट प्रश्नों को लेंगे, इसलिए आप पहले से भक्तिकाल का अध्ययन कर लीजिए। तो सभी अपना ख्याल रखिएगा, मुलाकात करते हैं कल इसी समय पर। जय हिंद, जय भारत, धन्यवाद।